साथियों, आज उडिसा के लोगों के सामने में एक संबेदन सिल्फ बुद्दा उठा रहा हूँ और मैं चाहूँगा कि आप लोग इसे गंबीरता से सुने और समझे ये विशाय नवीन बाबु की तबियत से जुड़ा है आज नवीन बाबु के सुबचिं तक ये देखकर परेशान है कि पिछले एक साल में नवीन बाबु की तबियत लगा साथ गिर्टी जा रही है बिगर्टी जा रही है जो लोग बरसों से नवीन बाबु के साथ रहे हैं वो बताते हैं कि अब नवीन बाबु अपने आप कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं ऐसे लोग ये भी आशंका जताते हैं कि नवीन बाबु की तबियत बगणने के पीछे कोई साजिस भी हो सकती है ये लोगों की आशंका है तो आप मुझे बताइए उसकी जाँच होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए सारी सच्चाई सामने आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए आज इसलिए दस जून को जब बीजेपी की सरकार बनेगी भाजपा की सरकार बनेगी और उडिया मुट्टी मेंसे निकला कोई बेटा या बेटी दस जून को सपड़ लेने वाला है सरकार बीजेपी की बनने वाली है, भाजपा की बनने वाली है और भाजपा की सरकार बनने के बाद एक स्पेशल कमेटी गठित की जाएगी ये कमेटी जाच करेगी कि अचानक नविन बाबु की तबियात एक साल में ऐसे कैसे गिर गई ऐसी खराब कैसे हो गई और जाच करकर के सारी सच्चाई देश और उडिशा के लोगों के सामने लाएगी